Rajasthan की तरह छत्तीसगढ़ में भी इसी साल विधानसभा चुनाव होना है। इस चुनावी साल में कांग्रेस हाईकमान ने बड़ा फैसला लेते हुए पार्टी के दिग्गज नेता और वर्तमान में स्वास्थ्य मंत्री टीएस सिंह देव को डिप्टी सीएम बनाने का निर्णय लिया। 28 जून की देर शाम को पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव के सी वेणुगोपाल ने इस संबंध में लेटर जारी कर दिया। उन्होंने कहा कि पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ने टीएस सिंहदेव को छत्तीसगढ़ के डिप्टी सीएम पर नियुक्त करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। टीएस सिंहदेव को डिप्टी सीएम बनाए जाने के फैसले के बाद अब राजस्थान कांग्रेस में खलबली मच गई है। पार्टी नेतृत्व sachin pilot के बारे में बड़ा निर्णय लेने की तैयारी कर रहा है। ऐसे में ashok gehlot खेमे में बेचैनी छा गई है। sachin pilot को बड़ी जिम्मेदारी दिए जाने के संकेत से ashok gehlot खेमे में बेचैनी है, चूंकि ashok gehlot और उनके समर्थकों को sachin pilot फूटी कौड़ी नहीं सुहाते। गहलोत समर्थक विधायक, मंत्री और अन्य नेता पायलट के खिलाफ जमकर बयानबाजी कर चुके हैं। पार्टी हाईकमान जब पायलट के समर्थन में आया तो गहलोत समर्थक विधायकों ने पार्टी हाईकमान के खिलाफ बगावत करते हुए इस्तीफे दे दिए थे। अब अगर पायलट को बड़ी जिम्मेदारी दे दी जाती है तो गहलोत समर्थक विधायक एक बार फिर विरोध कर सकते हैं। गहलोत समर्थक कोई भी नेता नहीं चाहता कि पायलट को कोई जिम्मेदारी मिले। ashok gehlot के खिलाफ खुली बगावत करने वाले sachin pilot अब तक अलग राह चुन लेते, लेकिन पार्टी हाईकमान के इशारे के कारण वो पिछले एक महीने से चुप बैठे हैं। राहुल गांधी ने sachin pilot को उनका हक दिलाने का वादा पहले भी किया, लेकिन समय पर वादा नहीं पूरा होने पर पायलट नाराज हुए। उन्होंने गहलोत के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। अब हाईकमान ने पायलट को संकेत दे दिया है कि उन्हें बड़ी जिम्मेदारी दी जा रही है। ऐसे में इन दिनों पायलट चुपचाप बैठे हुए हैं। बताया जा रहा है कि sachin pilot को फिर से प्रदेशाध्यक्ष या चुनाव प्रचार समिति का चेयरमैन बनाया जा सकता है। कांग्रेस हाईकमान sachin pilot को पार्टी में रखने के लिए हर संभव प्रयास कर रहा है। हाईकमान नहीं चाहता कि पायलट कांग्रेस से अलग हों। ऐसा होने पर पार्टी को बड़े नुकसान होने की संभावना लग रही है। हालांकि गहलोत समर्थकों का मानना है कि sachin pilot के अलग होने से पार्टी में कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। उधर कांग्रेस हाईकमान कोई रिस्क नहीं लेना चाहता। इसे चुनावी साल में इस चुनावी साल में हर कदम फूंक फूंक कर रखता जा रहा है। ऐसे में एडजस्ट करने के लिहाज से पायलट को बड़ी जिम्मेदारी देने की पूरी तैयारी है। अब देखना यह होगा कि गहलोत समर्थक पायलट को दी जाने वाली जिम्मेदारी को पचा पाते हैं या नहीं। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने राजस्थान मसले पर दिल्ली में मीटिंग बुलाई। इसमें राहुल गांधी भी मौजूद रहे। राजस्थान प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा, कांग्रेस संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल के साथ बातचीत के बाद राजस्थान में sachin pilot को लेकर बड़ा फैसला हो सकता है। अब होने वाले फैसले के खिलाफ गहलोत समर्थक खुलकर सामने भी आ सकते हैं। जब पिछले साल 25 सितंबर को पायलट को मुख्यमंत्री बनाने की बात आई तो सभी विधायकों ने अपना इस्तीफा विधानसभा अध्यक्ष को सौंप दिया था। अब एक बार फिर से सभी विधायक बगावत की तैयारी करने में लग गए हैं। दबी जुबान बहुत सारे नेता यह बात कहने में लगे हैं कि अगर sachin pilot को सरकार में शामिल किया जाता है तो हम किसी भी कीमत में बर्दाश्त नहीं करेंगे और खुलकर सामने आ जाएंगे। ashok gehlot भी उन सभी विधायकों का साथ दे सकते हैं, क्योंकि गहलोत भी किसी कीमत में नहीं चाहते कि sachin pilot राजस्थान सरकार में एक बार फिर से शामिल हों। भले उन्हें संगठन में कोई पद दे दिया जाए, लेकिन राजस्थान कांग्रेस सरकार खुद में sachin pilot का कोई भी दखल नहीं चाहती। उनके दखल से बचने के लिए ही सभी विधायकों ने अपना इस्तीफा दिया था। उस वक्त कांग्रेस ने अनुशासनहीनता का नोटिस तो जरूर दिया, लेकिन किसी के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं की। अब कांग्रेस हाईकमान ने भी इशारों में बता दिया है कि अब sachin pilot को जो जिम्मेदारी दी जाएगी वह सबको माननी ही पड़ेगी और जिसने भी नहीं माना को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखाया जाएगा। अब कांग्रेस हाईकमान के इस अल्टीमेटम के बाद कांग्रेस के विधायक और नेता क्या करेंगे यह तो आने वाला समय बताएगा, लेकिन अभी सबको इंतजार 3 जुलाई का है, जिस दिन sachin pilot के लिए बड़ी घोषणा होने वाली है।